उधारण आठ बहुपद PX बराबर 3X की घाद 2 रिण 8X धन 11 तथा बहुपद QX बराबर रिण 4X की घाद 2 धन 15 के योगफल में से बहुपद RX बराबर 2X की घाद 2 रिण 3X रिण 1 को घटाईए एवं प्राप्त हुए बहुपद की घाद बताईए इसे हल करने के लिए पहले हम PX तथा QX का योग करते हैं यहां सबसे पहले PX धन QX बराबर 3X का घाद 2 रिण 8X धन 11 और दूसरा बहुपद हमारा है रिण 4X का घाद 2 धन 15 इसे हम योग करेंगे अब X के वर्ग का गुणांक 3 और रिण 4 का योग करने पर हमें रिण 1 प्राप्त होंगा जिसे हम लिखेंगे रिण 1 का घाद 2 रिण 8X धन 11 धन 15 का योग 26 होंगा अब हमारे ये जो बहुपद है रिण 1 का घाद 2 रिण 8X धन 26 प्राप्त हुआ इसके बाद हम बहुपद PX धन QX रिण RX को घटाएंगे इसके लिए जो बहुपद योग में हमें प्राप्त हुआ रिण X का घाद 2 रिण 8X धन 26 को RX बहुपद से घटाने के लिए RX बहुपद 2X का घाद 2 रिण 3X रिण 1 को घटाएंगे घटाने के लिए जैसे हम जानते हैं कि गुणांको का चिन परिवर्तित हो जाता है तो यहां धन 2 रिण 2 बनेगा रिण 3 धन 3 और रिण 1 धन 1 होगा अब हम इनके गुणांको को चर के गुणांको को योग करेंगे यहां रिण 1 रिण 2 उभैनिष्ट चरांग 1 अगा 2 धन रिण 8 धन 3 उभैनिष्चर 1 धन इस्थिरांग 26 धन 1 प्राप्त होंगा अब हम रिण 1 रिण 2 का योग हमें रिण 3 एकस घन 2 रिण 8 धन 3 बराबर रिण 5 एकस धन 26 धन 1 बराबर 27 प्राप्त होंगा इस बहुपद में एकस चरांग का सबसे बड़ा घात 2 है अतहा इस बहुपद का घात 2 होंगा